जय हिंद फ्रेंड्स, सिद्धार्थ भैया की इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। NASA ने ऐसा क्या कर दिया भाई जो कि इतिहास रच दिया और छुपा रुस्तम नहीं निकला nasa कि अचानक से कोई इतनी बड़ी चीज कर दी और लोग जो है वो तालियां बजाते नहीं थक रहे हैं। मैं आपको बता दूं, बहुत कम ऐसे लोग होंगे जिनको पता भी होगा इस बारे में आखिर ये है क्या और ये osiris-rex है क्या, nasa ने ये mission कब शुरू किया था। आज ये जाके यूटा में गिरा, जो एक स्टेट है अमेरिका का। आखिर है क्या ये, ये ये चीज क्या है, ये टाइम capsule क्या है, मतलब क्यों ये कहा जा रहा है कि ब्रह्मांड में nasa की ये खोज जो है उसने हिस्ट्री क्रिएट कर दी, इतिहास रच दिया। एक और बात कही जा रही है, ये कहा जा रहा है कि अगर ये mission सक्सेसफुल नहीं होता तो 22वीं सदी में या फिर 23वीं सेंचुरी में शायद पृथ्वी नष्ट हो जाती, और अगर इस mission को ढूंढ लिया गया है, इस mission को सक्सेसफुल करार दिया गया है, तो हम पृथ्वी को नष्ट होने से बचा सकते हैं। समझ रहे हैं आप कि कितनी बड़ी चीज आज nasa ने खोजी है, जिसका काम आज से कम से कम डेढ़ सौ या दो सौ साल बाद बहुत ज्यादा एप्लीकेबल होगा, लेकिन नींव अभी से रख दी गई है। वो क्या है सब कुछ बताएंगे, वीडियो भी दिखाएंगे आपको वीडियो के जरिए। लेकिन उससे पहले मैं कहता हूं हमेशा से आपसे कि सिविल सर्विसेज के एग्जाम में बहुत मेंटरशिप की रिक्वायरमेंट होती है। आप पे मेहनत आप बहुत करते हैं, लेकिन वो मेहनत सही डायरेक्शन में है या नहीं, सही किताब पढ़ रहे हो या नहीं, नोट सही बना रहे हो, आंसर राइटिंग सही कर रहे हो या नहीं, चाहे आप कॉलेज में हैं, फुल टाइम हैं या जॉब के साथ या मैरिड हैं, it doesn't matter, आपको मेंटरशिप की रिक्वायरमेंट है। और मुझे पता है आपको एक गाइडेंस की रिक्वायरमेंट है, आप डायरेक्शनलेस हो रहे हैं। बहुत सारे एस्पिरेंट हैं, उनको दिन भर में कम से कम दस बारह सवाल आते हैं और डेली आते हैं। कौन करेगा सॉल्व उसको? मेंटरशिप, मेंटर ही तो करेगा। छोड़ अगर, अगर छोड़ दिया जाए बच्चों को ऐसे ही तो फिर न जाने वो सवाल एक एक महीने तक पेंडिंग रहते हैं और फिर उनकी पढ़ाई पे इफेक्ट पड़ता है। तो देखिए नीचे कमेंट सेक्शन है, वहां जाइए और गूगल फॉर्म को फिल करिए। साथ में टेलीग्राम भी है, साथ में अड्डा का ऐप भी है जिसके थ्रू आप डाउनलोड कर सकते हैं, आप यहाँ पे एमसीक्यू एमसीक्यू खेल सकते हैं। सो आप जाइए, इन तीनों चीजों को तबीयत से फॉलो करिए, गूगल फॉर्म को भरना जरूर जरूर, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं हम इस वीडियो में। वीडियो में चलने से पहले मैं आपको बता देता हूं, एक, एक छोटी सी कहानी बताता हूं कि ये बेसिकली nasa ने अपना OSIRIS mission जो है वो दो हज़ार सोलह में, सोचो दो हज़ार सोलह में कितने साल के थे तुम बताओ, है ना, दो हज़ार सोलह में nasa ने OSIRIS mission स्टार्ट किया था और उसकी अचीवमेंट, उसकी सक्सेसफुल आज दो हज़ार तेईस सितंबर में हो रहा है। सोचिए कि मतलब चार साल इधर और तीन साल इधर, लगभग सात साल में एक mission कंप्लीट हो रहा है। आप समझ सकते हैं ये क्या है OSIRIS mission. ये वाली जो तस्वीर है हर तरफ अभी एक तरीके से वायरल हो रही है। ये देखिए, मैं इसको प्ले करता हूं तो बेसिकली एक आ, पैराशूट पे, पता नहीं आपको दिखेगा कि नहीं दिखेगा, बहुत ही माइनर है, पैराशूट पे ये जो टाइम कैप्सूल है ये आ, देखा जा रहा है, हेलीकॉप्टर से इसको देखा जा रहा है और पैराशूट के जरिए ये यूटा में एक डेजर्ट में गिरा है। इस वीडियो को अगर मैं आगे करता हूं तो आगे देखिए, ये दिखाता हूं मैं आपको किस जगह पे ये गिरा है और पूरे NASA में आ, काफी ज्यादा खुशी का माहौल है, हिस्ट्री क्रिएट कर दी है बेसिकली NASA ने। इसके बारे में भी पूरी डिटेल में वीडियो आपको बताते हैं। ये देखिए, ये लोग पहुंचे हैं यहाँ पे और ये है वो टाइम कैप्सूल, ये है वो OSIRIS-REx जो न जाने लगभग six point four, six point four billion kilometre चलकर वापस आया है यहां पर अर्थ पे। अर्थ से चला 2016 में, अर्थ में आया 2023 में। इस बीच में इसने क्या-क्या किया, अब आइए हम वीडियो के जरिए जरा आपको बताते हैं। रुक जाओ भाई, रुक ही नहीं रहे तो रुक गया। चलो अब इस वीडियो के जरिए मैं आपको फटाफट बताता हूं। हर तरफ जो है वो चर्चाएं हो चुकी है। NASA का OSIRIS mission delivered first ever asteroid sample. So इस mission को asteroid सैंपल के नाम से भी जाना जाएगा। आखिर Bennu है क्या, asteroid क्या होते हैं, NASA का ये सैंपल क्या है, मतलब ये सब आम स्टूडेंट्स के दिमाग के ऊपर से निकलने वाली चीज है। आखिर ये है क्या? सबसे पहले हम ये सोचते हैं, समझते हैं कि asteroid क्या होता है। उल्का पिंड कहते हैं ना कि अरे वो देखो, वो देखो, वो देखो टूट के नीचे गिरा है, अरे वो देखो टूट के नीचे गिरा है। उल्का पिंड होते हैं, एस्टेरॉइड्स होते हैं। तीन तरीके के asteroid होते हैं। सन, एक तो हमारा सन केंद्र में है जिसके चारों तरफ जो प्लैनेट्स होते हैं वो चक्कर लगाते हैं। प्लैनेट्स के साथ साथ दोस्तों एस्टेरॉइड्स भी हैं जो चक्कर लगाते हैं सन के, उल्का पिंड, ठीक है। तो जो इनर ऑर्बिट है जिसमें कि मरकरी, वीनस, अर्थ, ये ये सारे इनर ऑर्बिट सन के चक्कर लगाते हैं। एक होता है फिर बीच वाला ऑर्बिट जहां पे जुपिटर वगैरह है, फिर एक है सबसे आउटर ऑर्बिट जहां पे वो नेपच्यून, यूरेनस वगैरह हैं, ठीक है। तो जो सबसे करीब वाले हैं उसको नियर अर्थ asteroid बोला जाता है, यानी कि एन ई ए बोला जाता है, नियर अर्थ asteroid बोला जाता है। जो बीच वाले एरिया में है, ठीक है, उनको बोला जाता है आ, मेरे ख्याल से मिड मिडल एस्टेरॉइड्स करके बोला जाता है। और जो कोने में होता है, जुपिटर जुपिटर के जो पास होता है, उनको ट्रोजन बोला जाता है। कहने का मतलब ये सबसे ज्यादा जो asteroid है ना वो अर्थ और जुपिटर वाले के बीच में रिवॉल्व करता रहता है, क्योंकि उनमें स्पेस बहुत ज्यादा है, ठीक है। अब इन एस्टेरॉइड्स में क्या होता है बेसिकली कि बहुत एस्टेरॉइड्स कुछ छोटे छोटे भी होते हैं, कुछ 100 मीटर, कुछ 50 मीटर, कुछ इतने मीटर के होते हैं। ये बेसिकली ऑर्बिट में घूमते रहते हैं और सूर्य के प्रकाश की वजह से ये asteroid जो है वो बेसिकली इतना तेज होता है सूर्य के प्रकाश में कि ये asteroid अपनी ऑर्बिट भूल जाते हैं, ऑर्बिट भूल के दूसरे ऑर्बिट में चले जाते हैं। और कभी-कभी ये भी होता है, जैसे अर्थ हो गया, आपने देखा होगा उल्का पिंड गिरा है, तो अर्थ क्या है, ग्रेविटेशनल पुल बहुत ज्यादा है, तो कभी-कभी कोई अगर उल्का पिंड गिरता है तो यही रीजन होता है कि वो asteroid अपने ऑर्बिट से डेविएट हो गया है और अर्थ जो है, जो नियर अर्थ एस्टेरॉइड्स हैं, उसके पीछ आगे पीछे जो अर्थ पुल कर ले रहा है अपने ग्रेविटेशनल फोर्स से, तो वो उल्का पिंड आके नीचे गिर जा रहा है, ठीक है। ये बेसिकली एक छोटी सी साइंस है इसके पीछे, ठीक है। अब हम आते हैं डिटेल में कि आखिर ये ओसिरिक्स है क्या। ओसिरिक्स दोस्तों कहा जा रहा है, इसका शॉर्ट फॉर्म जो है वो है origin spectral interpretation, resource identification and security regolith explorer. बहुत टेक्निकल टर्म है, आपको याद करने की उतनी जरूरत नहीं है, ओसिरिक्स काफी है। ये बेसिकली 250 ग्राम का सैंपल लेकर आया है। इसकी उम्मीद नहीं थी, उम्मीद से लगभग इसने 4 गुना सैंपल लेके आया है। उम्मीद ये कि ये 60 से 70 ग्राम सैंपल लेके आए, सैंपल का टेस्ट होगा, लेकिन ये जो है वो उम्मीद से 4 गुना काम किया है। 250 ग्राम का सैंपल लेके आए, मतलब कि संजीवनी बूटी हनुमान जी बन गए थे ये, है ना। लेकर आए हैं collected from the asteroid Bennu. अब ये बीनू क्या है, अब मैं आपको थोड़ा सा कहानी और बताता हूं आगे, ठीक है। आगे चला जाए। अच्छा ये भी आ गए हैं, आपने देखा नहीं इनको, फिर से दिखाते हैं, ये भी आ गए, ठीक है। तो आगे की कहानी मैं आपको बताता हूं। ये है ओसिरिक्स, कुछ इस तरीके का मैप है उसका। NASA का OSIRIS-REx mission जो है वो सक्सेसफुली डिलीवर हो गया है। ये पहला ऐसा first ever rock sample from asteroid Bennu on earth, ये सवाल आ सकता है। What is the, what was the first sample rock which came to earth, जो कि एक एस्टेरॉइड भी था, क्या नाम था उसका, बीनू। यहां भी सिद्धार्थ भैया आ गए हैं, ठीक है। अब आते हैं हम लोग इस सेक्शन में कि भाई था क्या। सबसे पहले हुआ था ये हमारा NASA का OSIRIS-REx का पूरा asteroid mission, आपको इसमें एक्सप्लेन कर दूंगा। सितंबर 8 2016 को एटलस वी रॉकेट से इसको छोड़ा गया, ठीक है। ये केप कार्निवल फ्लोरिडा से इसको लॉन्च किया गया। सितंबर 8 2016 को ये लॉन्च हो गया, ठीक है। ये लॉन्च होते ही सितंबर 22 2017 में सिंगल शॉट पास हो गया, अर्थ के ऑर्बिट से ये पास हो गया 2017 में, ठीक। अब 2017 के बाद ये 2018 में अराइव होता है इस asteroid पे, बीनू। अब ये बीनू asteroid इतना इंपॉर्टेंट क्यों है दोस्तों? ये बीनू asteroid जो है, ये साइंटिस्ट ऐसा बताते हैं, रिसर्चर ऐसा बताते हैं कि जब हमारा ब्रह्मांड क्रिएट हुआ था, जब Solar System क्रिएट हुआ था, उतना पुराना ये asteroid है। अब बेसिकली अर्थ पे तो बहुत सारी चीजें डिस्ट्रॉय हुई हैं, बहुत सारी चीजें क्रिएट नहीं हुई हैं, तो हमें उतना पुराना रॉक नहीं मिल पाता है। लेकिन साइंटिस्ट का यह कहना है कि जब हमारा ब्रह्मांड बना था, जब हमारा Solar System बना था, तब से ये one of the oldest asteroid है, वन ऑफ द ओल्डेस्ट है, लाखों साल पुराना ये asteroid. इससे हमें बहुत सारी चीजें का पता लग सकता है। मैं आपको यह बता दूं, अगर ये asteroid धरती से टकराएगा, अगर ये asteroid धरती से टकरा जाएगा, तो ये लगा लीजिए कि हमारे वर्ल्ड में जो न्यूक्लियर, जो सबसे खतरनाक न्यूक्लियर वेपन है ना, उससे भी 24 गुना ज्यादा ये रिएक्शन करेगा, तो धरती के टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे अगर ये टकरा जाएगा धरती पे। कहा यह जा रहा है कि ये टकरा सकता है बाईस, ट्वेंटी सेकेंड या ट्वेंटी थर्ड सेंचुरी के बीच में ये टकरा सकता है, लेकिन अगर हमें बचाना है तो बहुत बड़ी खोज हुई है ये, उसकी वजह से ये आज आ, इतनी इस यहाँ इसके बारे में हम लोग पढ़ पा रहे हैं। अच्छा, कितना बड़ा है ये बीनू? ठीक है, ये ये बहुत आराम से याद कर सकते हैं। हमारे यहाँ तो इनू बीनू क्या है, बीनू बीनू, तो बीनू कितना बड़ा है ये बेसिकली इसका जो 490 मीटर का एक तरीके से मतलब 500 से भी ज्यादा मीटर ये बड़ा है। नॉर्मली एस्टेरॉयड होते नहीं हैं, लगभग 250 इन्हीं के बीच में रहते हैं, लेकिन ये सबसे बड़ा है और सबसे पुराना है और ये सबसे खतरनाक भी है। ठीक है, ये इतना बड़ा था। सो बेसिकली 2018 के 3 दिसंबर को यहां पर हमारा जो क्राफ्ट है वो वहां पहुंचा। लगभग 2 साल यहां पर जो हमारा स्पेस क्राफ्ट था उसने यहां रिसर्च किया, उसने फाइंडिंग्स की, टचडाउन किया, नीचे गया और यहां से सैंपल कलेक्ट लेके आया है बीनू। तो 2021 में 10 मई को यहां से जर्नी, मतलब कि बीनू से हमारा स्पेस क्राफ्ट जो है NASA का, वो जर्नी शुरू की और सितंबर 24 2023 को, यानी कि कल, ये यूटा, जो कि सॉल्ट लेक सिटी कहा जाता है जिसको, यूटा में अराइव किया है। ये स्पेसक्राफ्ट जो है वो पैराशूट के जरिए, जो कि मैंने आपको दिखाया है, और ये है हमारा एक तरीके से टाइम, आ, क्या कहते हैं इसको, टाइम capsule. अच्छा, टाइम capsule क्या होता है? ये बेसिकली एक ऐसी इंफॉर्मेशन होती है जो कि आप फ्यूचर में होने वाले जनरेशंस को आप दे सकते हैं, वो इंफॉर्मेशन कंजर्व करके, प्रिजर्व करके। जैसे याद है वो नालंदा यूनिवर्सिटी वाला कि बहुत लोगों ने किताबें जला दी थी, सारे इन मुगलों ने किताबें जला दी थी, आदमखोरों ने। तो बेसिकली टाइम capsule किसी इंफॉर्मेशन को स्टोर करके रखने के लिए, ताकि फ्यूचर जनरेशन जो है उन चीजों को पढ़ें, वो इंफॉर्मेशन Save कर सकें। तो ये टाइम capsule उसको रिप्रेजेंट करता है। अब सवाल ये उठता है कि आखिर बीनू ही क्यों, ये mission ही क्यों, what will OSIRIS mission do, ये करेगा क्या? सबसे पहले तो ये सैंपल कनेक्ट करेगा हमारे asteroid Bennu से, उसके बाद ये अर्थ पर लेकर आएगा और आ चुका है। ये साइंटिस्ट को हेल्प करेगा ताकि ये डिटरमाइन करने में कि asteroid ऑर्बिट में घूमते कैसे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टडी है। ये हेल्प करेगा कि asteroid हमारे ऑर्बिट से बाहर कैसे निकलते हैं, घूमते कैसे हैं, किसका प्रभाव ज्यादा पड़ता है। तो दूसरी चीज ये पता करेगा कि हमारे जो सैटेलाइट्स हैं, हमारे जो टेलीस्कोप है, वो वाकई में एक्यूरेट रीडिंग देती है या नहीं देती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये पूरे वर्ल्ड में इसका बहुत यूज होने वाला है, है ना। Acquired knowledge about asteroids composition, किस चीज से बना है वो asteroid, ठीक है। कहा यह जा रहा है कि कार्बन से लेस है, अंदर का लगभग 30 से 40% asteroid ये जो बीनू है खोखला है।
अंदर से सिर्फ और सिर्फ कार्बन कार्बन भरा हुआ है। सूर्य की जो रोशनी है वो लगभग सिर्फ चार प्रतिशत आती है, बाकी डेविएट हो जाती है, ठीक है। मेरे ख्याल चार प्रतिशत रोशनी डेविएट हो जाती है, ठीक है। Could please give clue about how planets formed and how life begin. ये क्लू दे सकता है कि जीवन कैसे शुरू हुआ था, प्लैनेट्स कैसे फॉर्म होते हैं, बड़ी सारी चीजें जो है NASA निकाल सकता है, ठीक है। साइंटिस्ट को, साइंटिस्ट के क्या ऑब्जेक्टिव थे, साइंटिफिक ऑब्जेक्टिव क्या थे इसके? मैप दी एस्टेरॉइड, वो पूरा एक मैप बन जाएगा। Determine Bennu's physical and chemical properties, ये तो साफ जाहिर है। Compare observation with data from telescope, जो मैंने अभी बताया कि टेलीस्कोप से और सैटेलाइट से ये डेटा अगर सही आते हैं इनके तो फिर आगे बहुत बड़ा यूज हो सकता है टेलीस्कोप सैटेलाइट का। अदरवाइज अगर कुछ मिसमैच हो जाए तो लोग चेंज कर सकते हैं। अच्छा, बीनू ही क्यों? बीनू एक ऐसा एस्टेरॉइड दोस्तों जो कि अर्थ से लगभग साढ़े चार लाख किलोमीटर ही दूर है। ये सबसे नियरेस्ट टू अर्थ है और सबसे बड़ा है, सबसे पुराना है, इसलिए बीनू सैटेलाइट को, बीनू सॉरी एस्टेरॉइड को इस पे किया गया है, ठीक है। और दूसरा कि इसका साइज बहुत बड़ा है, ये लगभग पाँच सौ मीटर इन साइज है and revolves once every 4.3 hours. हमारा अर्थ जो है वो 24 घंटे में एक चक्कर लगाता है अपने एक्सिस पे। ये जो सैटेलाइट, ये जो एस्टेरॉइड है वो लगभग साढ़े तीन साढ़े चार घंटे अपने एक्सिस पे घूमता है। इस वजह से हमारे रिसर्च करने में काफी इजी हो गया है, सैंपल कलेक्ट करने में काफी इजी हो गया है। साइंटिस्ट जो है वो इसकी कॉम्पोजिशन को समझ के, इसकी मिनरलॉजी को समझ के, वो कहीं ना कहीं दूसरे एस्टेरॉइड के साथ और भारत के जो, भारत के साथ, मतलब सॉरी भारत कह रहा हूं, धरती के साथ भी ऐसा समझ में कभी लगता है कि धरती ही भारत है, है ना। तो ये देखिए टाइम 2016 शुरू हुआ, 2023 पर आके ये खत्म हुआ। ये जो इमेज मैं आपको दिखा रहा हूं, ये इमेज है कि ये अर्थ के ऑर्बिट में कब से आया। जुलाई दो हज़-, जुलाई 26 इस साल के अर्थ के ऑर्बिट में आया और लगभग इसको चार महीने लग गए हैं लगभग यहां तक पहुंचने में, टारगेट को अपने अर्थ पे ड्रॉप करने में, ठीक है। तो ये एक टाइम लैप्स मैंने आपको दिखाया है, ये कुछ इस तरीके का है। ये भी सिद्धार्थ भैया फिर आगे, ये है हमारा पूरा जो, अ, टाइम कैप्सूल है ना। ये बेसिकली जो हमारा स्पेसक्राफ्ट था ना, स्पेसक्राफ्ट के ऊपर से जब स्पेसक्राफ्ट हमारा लगभग साढ़े चार पांच घंटे और पहले था, तो उससे पहले ही ऑर्बिट में ही, ऑर्बिट से ही ऊपर से निकाल के ये स्पेसक्राफ्ट जो है उसमें ऐसी फंक्शन लगाई गई थी कि ये पैरासूट के जरिए ये फिर यूटा में ड्रॉप कर देगा। सो, अब तक बहुत सक्सेसफुल रहा है। I hope आपको चीजें थोड़ी सी समझ में आई होंगी, मैंने सारी चीजें कवर कर ही दी हैं आपकी, है ना। सो, उम्मीद है चीजें आपको डिटेल में, ये आपका पहुंच गया, ये गिरा है इस पे, I hope चीजें समझ में आ गई होंगी, राइट। सो स्पेस टेक्नोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेस एक्सप्लोरेशन बहुत इंपॉर्टेंट है ब्रह्मांड की स्टडी के लिए और जीवन ह्यूमन की लाइफ कैसे स्टार्ट हुई, लाइफ कैसे स्टार्ट हुई, ये सब स्टडी करने के लिए बहुत आवश्यक है। साथ ही साथ मैंने आप लोगों के लिए प्रीलिम्स के लिए एक सवाल निकाल कर रखा हुआ है जो कि Shanti Niketan UNESCO world heritage site से रिलेटेड है। जैसे कि क्या ये रेसिडेंशियल स्कूल और सेंटर फॉर आर्ट था एंशिएंट ट्रेडिशन द्वारा, या फिर ये नोबेल लॉरिएट द्वारा उन्नीस सौ एक में स्थापित किया गया था, या फिर विश्व भारती जो है ये शांति निकेतन 1921 जिसके चेयरमैन हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया। इनमें से कौन-कौन सही है आप हमारे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हैं, गूगल फॉर्म फिल कर सकते हैं और साथ ही में हम लोग मिलते हैं अपने टेलीग्राम चैनल पे इसका आंसर देखने के लिए। ठीक है, रॉब जो हमारा लास्ट बैच है सिविल सर्विसेज के एग्जामिनेशन की जो रॉब बैच है वो बहुत रेलेवेंट है। हमेशा आप चाहते थे कि इस तरीके का बैच आए, ये बैच आ चुका है। अब आपकी जिम्मेदारी है इसको एनरोल करना, अपनी पढ़ाई आगे करना। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच, जय हिंद।